हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज हम Bitcoin की या और किसी Cryptocurrency की बात नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे XRP की, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट इसके लिए आ रही है और 50-60% की रैली एक हफ्ते के अंदर और पिछले 24 से 48 घंटे के अंदर 30-35% बढ़ना, वो भी दुनिया की Top cryptocurrencies के अंदर। एक टाइम तो सेकंड रैंक पहुंच गया था, अब जो है सिक्स रैंक पे ये चल रहा है। इसका नाम है XRP, Ripple कंपनी का नाम है। और यहाँ पे क्या निकल के आया और क्या है पीछे की स्टोरी, ये हमें पंप क्यों देखने को मिल रहा है और क्या ये रैली एक्सटेंड होगी या यहाँ से हमें करेक्शन देखने को मिल सकती है, सारी बात इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ में। चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा। कल भी हमने XRP के बारे में जिक्र किया था, उम्मीद करता हूं आपने कुछ 20, 25, 30% का प्रॉफिट वहां से ज़रूर बनाया होगा। तो हमारी रेगुलर अपडेट को मिस मत किया कीजिए, नोटिफिकेशन का बेल जो है वो भी आइकन उसको भी दबा दीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले अब बात कर लेते हैं XRP के अंदर ये सडन पंप हमें देखने को क्यों मिल रहा है। ये बात सबको पता है कि रिपल के ऊपर सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने केस किया हुआ है कि वो एक सिक्योरिटी है और सिक्योरिटी है तो उसके हिसाब से जो रेगुलेशंस हैं वो जो ट्रेडिशनल रेगुलेशन जैसे स्टॉक मार्केट में लगते हैं वैसे XRP के ऊपर भी लगने चाहिए। अब यहाँ पर जब Bitcoin की रैली सत्तर हज़ार डॉलर की थी, अगर यहाँ पर ये केस का मैटर नहीं होता तो कम से कम ये भी 3 से 5 डॉलर का होना चाहिए था, लेकिन वो केस की वजह से वहाँ पे ज़्यादा पंप हमें नहीं देखने को मिला। डेढ़ डॉलर के आसपास ये रैली रुक गई थी। अब यहाँ पे जो अपडेट निकल के आ रही है बड़ी, हम सबको समझना है कि जैसा कि हम लगातार बोल रहे हैं दिसंबर में इसका केस का कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकल सकता है, उसका एक रीज़न है। यहाँ पर जो अपडेट निकल के आ रही है कि दिसंबर तक जो है सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन है उसको प्रूव करना पड़ेगा कि ये जो है एक सिक्योरिटी है। अगर सिक्योरिटी नहीं है तो ये केस ड्रॉप हो जाएगा। केस ड्रॉप होने का मतलब यानी कि एक गवर्नमेंट एजेंसी अगर किसी कंपनी से, ब्लू चिप कंपनी की बात करें, अगर हम बात करते हैं Cryptocurrency के अंदर, अगर उससे हार जाती है या प्रूव नहीं कर पाती है तो Cryptocurrency मार्केट को एक बड़ा बूस्ट इससे मिल सकता है और ख़ासकर रिपल को इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, XRP को एडवांटेज क्या है। अगर सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन को कोर्ट के अंदर ये प्रूव करना है कि एक सिक्योरिटी है या इसके लिए प्रूव करने हैं या जो गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं उनको चेंज करना पड़ेगा या उसके हिसाब से Cryptocurrency को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, और ये एक बड़ा लंबा प्रोसेस है। ये 2-3 महीने नहीं, कुछ महीने सालों भी लग जाते हैं कभी-कभी ऐसी चीज़ों के अंदर। और यहाँ पर यही बात निकल के आ रही है कि अगर गवर्नमेंट कुछ रूल्स एंड लॉज को बनाना चाहती है, अमेंडमेंट करना चाहती है, एक प्रोसेस होता है, एक टाइम लगता है और उस टाइम के लिए ये ड्यूरेशन की बात करें दिसंबर तक देना, उसके अंदर इसको प्रूव करना, जो है लगभग नामुमकिन के बराबर है। इस वजह से हमें रिपल के अंदर एक मोमेंटम आता दिख रहा है और साइकोलॉजिकली समझें तो ओवरऑल Cryptocurrency मार्केट के लिए ये एक बड़ी बात होगी। अब ये चीज़ की वजह से हमें यहाँ पे XRP के अंदर पंप देखने को मिल रहा है। अब क्या ये रैली कंटिन्यू रहने वाली है? जैसा कि हमने अपनी वीडियो के अंदर बताया था, हमारा 0.5 डॉलर का टारगेट था, वो ये अचीव कर चुका है, लेकिन 0.54 पे इसको रेजिस्टेंस क्यों है ये भी आपको समझना ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात है, क्या ये रैली कंटिन्यू रहेगी? अगर हम डे कैंडल के अंदर देखते हैं तो एक ब्रेकआउट दिखता है 200 डेली मूविंग एवरेज के ऊपर, ये यहाँ पे मेंटेन कर रहा है, जो कि आता है 0.49 या 0.5 डॉलर, आधा डॉलर आप समझ लीजिए, जो कि हमारा पहला टारगेट था, इसने अचीव किया और इसके ऊपर ये मेंटेन करता है तो एक और रैली देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो तो आप ये भी जानते होंगे किसी कॉइन के अंदर, कोई छोटा मोटा कॉइन नहीं है, एक बड़ा कॉइन है, टॉप 10 के अंदर आता है, किसी कॉइन के अंदर अगर 30, 40, 50% की रैली आती है तो उसके अंदर करेक्शन आ सकती है। अब यहाँ पर अगर ये पंप करता है तो क्या इसका टारगेट हो सकता है शॉर्ट टर्म के अंदर? दोस्तों लॉन्ग टर्म के अंदर तो जैसे ये केस ड्रॉप होगा तो हो सकता है ये रैली कंटिन्यू रहे, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म के हिसाब से देख रहे हो तो 0.65 से लेके 0.7 डॉलर का इसका शॉर्ट टर्म के अंदर टारगेट हो सकता है। लेकिन अब जो है बड़े टाइम फ्रेम में देखते हो, एक मंथ के जो है चार्ट में देखते हो तो ये नो जो मंथली मूविंग एवरेज है वो इसके लिए एक रेजिस्टेंस है जो कि आता है 0.54 डॉलर। अब यहाँ पे ध्यान रखना है सारी चीज़ें, ये सारी लाइंस, ये सारी चीज़ों को आप समझोगे तो फिलहाल ये एक रेजिस्टेंस बना है। और आप देखोगे पिछले अगर आप 8-10 महीनों से देखते हो तो लगातार ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अगर हम चाहते हैं एक बड़ी रैली देखना तो इसकी कंफर्मेशन मिलेगी अगर ये इसके ऊपर जाता है और सितंबर के अंदर ये क्लोज कर पाता है तो हमें जो लगता है कि ये एक बड़ा बड़े टाइम फ्रेम के अंदर यानी कि लॉन्ग टर्म के अंदर एक ब्रेकआउट लगता दिख सकता है। लेकिन जब भी ऐसी रैली आती है तो थोड़े करेक्शन के चांसेस होते हैं और ये हो सकता है 0.5 डॉलर तक आ जाए और 0.45 डॉलर तक भी आ जाए। तो शॉर्ट टर्म में इस हिसाब से आपने ट्रेड करना है। लेकिन अगर मैं बड़े टाइम फ्रेम के अंदर देखता हूं, अगर आपको दोबारे से ये आज 0.4 डॉलर के नीचे मिले तो शायद आप एक एंट्री ले सकते हो दिसंबर और उसके आगे अगर ये केस ड्रॉप होता है, सिचुएशन सॉल्व होती है या सब कुछ सॉर्ट आउट होता है तो आने वाले टाइम के अंदर इसके अंदर रैली कंटिन्यू रह सकती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको पूरा ओवरऑल समझ में आ गया होगा। तो बने रहिएगा हमारे साथ में। चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा। ट्विटर Telegram को भी फॉलो कर लीजिए, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपडेट होती है जो हम वहाँ लगातार करते रहते हैं, उसका आप फ़ायदा उठा पाओगे। टॉप गेनर के अंदर था Binance के ऊपर, दुनिया के सबसे बड़े एक्सचेंज पे अगर XRP टॉप रैंक के अंदर है, टॉप गेनर के अंदर है, तो कुछ ना कुछ तो यहाँ पे बात करने की बात ज़रूर थी।
बाकी दोस्तों अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।